बच्चों के टिफ़िन के लिए एक और रेसिपी मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, जो कि आप बच्चों को बनाकर टिफ़िन में पैक कर सकते हैं। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। इस तरीके से आप ज़रूर बनाकर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे और मैंने सेवई ली है आधा कप बिना भुनी हुई सेवइयाँ हैं ये, तो इन्हें भून लेते हैं हल्का सा, ताकि जो सेवइयाँ हैं वो बढ़िया से भुन जाएँ और इनका जो टेस्ट है वो बढ़िया आए। तो इन्हें भून लेते हैं जब तक कि इनका कलर ब्राउन ना हो जाए। तो दो से तीन मिनट में ही इस तरीके से भूनकर तैयार हो जाती है। बढ़िया सा कलर आ चुका है, निकाल लेते हैं कढ़ाई से। और फिर से थोड़ा सा ऑयल मैंने कढ़ाई में डाला है। अब इसमें आधा बारीक कटा हुआ प्याज मैंने डाल दिया है, इसे हल्का सा भून लेते हैं। उसके बाद इसमें हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। अब इसमें मैं गाजर और शिमला मिर्च डाल रही हूँ। बच्चों के अकॉर्डिंग आप सब्जियाँ डाल सकते हैं, जो सब्जियाँ बच्चों को पसंद हो वो ले सकते हैं और जो नहीं पसंद है उन्हें स्किप कर सकते हैं। तो इन सभी को अच्छे से भून लेते हैं। इसे मैंने अच्छे से भून लिया है तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। गाजर और शिमला मिर्च को भी अच्छे से भून लिया है। अब इसमें एक छोटे साइज़ का टमाटर कट करके मैंने डाला है। साथ ही में मसाले ऐड कर लेते हैं। लाल मिर्च, नमक, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर मैंने डाला है। गरम मसाला नहीं डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे ताकि सब्जियां वगैरह जो हैं वो बढ़िया से गल जाएं। बिल्कुल थोड़ा सा पानी मैंने डाला है और दो से तीन मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से इसे पका लेना है। तो इसी तरीके से इसे पका लेते हैं। मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब इसमें पानी डाल लेंगे जिससे कि सेवइयों को हम पका सकें। जितनी हमने सेवइयाँ ली उससे डबल पानी डालना है। मैंने आधा कप सेवइयाँ ली थी तो एक कप पानी इसमें डाल दिया है और इसमें सेवइयों को भी डाल लेंगे। जैसे ही पानी में उबाल आएगा तभी डालना है। जब तक पानी में उबाल ना आए तब तक मत डालिएगा। अब इन्हें कवर करके पका लेते हैं। फ्लेम को लो रखना है, लो फ्लेम पर इन्हें पकाना है। तो इसे कवर कर लेते हैं और पकने के लिए छोड़ देते हैं। नमक मसाला वगैरह आप बच्चों के अकॉर्डिंग डालिएगा इसमें, ताकि बच्चे इसे आराम से एंजॉय कर सकें। तो इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं। उसके बाद इसे कवर करके अच्छे से पकने देते हैं जब तक इसका पानी सूख ना जाए। तो ये देखिए हमारी जो सेवइयाँ हैं बनकर तैयार हो गई हैं, बहुत ही बढ़िया से बनकर तैयार हुई हैं। चार से पाँच मिनट में ये सेवइयाँ इस तरीके से बनकर तैयार हो जाती हैं। अब इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे, अगर पसंद हो तो डालिएगा, वरना स्किप कर सकते हैं। लेकिन नींबू का रस डालने से जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। थोड़ी धनिया पत्ती डालेंगे और उसके बाद इन्हें सर्व करेंगे बच्चों के टिफ़िन में। इस तरीके से बनाकर आप बच्चों को आराम से दे सकते हैं। बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। मैगी नूडल्स से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और हेल्दी भी होती है, क्योंकि ये सूजी वाली हमने जो वर्मीसेली है इस्तेमाल की है। तो इस तरीके से ज़रूर बच्चों को बनाकर दीजिएगा। आशा करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।